नमस्कार किसान भाई, राम कैलाश यादव मैं pratapgarh blogs में सबका स्वागत है। आज किसान भाई हम बात करने वाला, आप देख पाएंगे यहाँ पर श्रीकर आमनी धान की रोपाई हमने कर दिया है। यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर हमने नर्सरी डाला था और अभी भी जो है नर्सरी यहाँ पर आपको दिख भी रही है और हमारा इतना जो है धान की <laughs> नर्सरी बच भी गई थी। तो आज के इस वीडियो में किसान भाई बात करने वाला हूँ कि हमने श्रीकर आमनी धान का नर्सरी किस महीने में डाला था और कितने दिन बाद जो हमने रोपाई किया है, तो सब कुछ आपको इस वीडियो में बताऊंगा और कितने पौधे की रोपाई किया है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर किसान भाई हम बात करते हैं सबसे पहले इस श्रीकर आमनी धान की नर्सरी का, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे हमारा जो है नर्सरी है टोटल जो है यहाँ तक लगभग एक विश्व के लगभग हमने नर्सरी डाला था। तो हमारा जो श्रीकर आमनी धान है तो इसकी नर्सरी किसान भाई हम जो है तीन जून को डाल दिए थे और तीन जून को डाले थे और लगभग एक महीने पाँच दिन बाद जो है हमने इसकी रोपाई की थी, यानी नौ से दस तारीख तक, यानी नौ से दस जुलाई के अंतर ही हमने इस धान की रोपाई की है। और यहाँ पर जो नर्सरी डाला गया था लगभग तैयार हो जाता है पच्चीस से छब्बीस दिन के अंदर, लेकिन बारिश ना होने के कारण जो है हमने थोड़ा लेट रोपाई किया है और बारिश अभी लगभग एक दो दिन से हो रहा है, बाकी बारिश नहीं हुआ तो यहाँ पर इंजन यानी मशीन द्वारा पानी भर करके रोपाई किया गया है। अब किसान भाई हम बात कर लेते हैं धान की जो कितने पौधे की रोपाई किया गया है। तो यहाँ मैं आपको गिना गिनती कराना चाहूँगा, देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर तीन पौधे की है, तीन, यहाँ पर भी देख सकते हैं तीन, ये देखिए तो तीन पौधे कहीं पर किसान भाई आप देख पाएंगे, ये देखिए ये दो पौधे की है, यानी इसकी रोपाई ये देखिए यहाँ पर एक पौधे की है। तो इसका जो रोपाई करने का होता है एक पौधे, दो पौधे, कहीं पर तीन पौधे भी लोग रोपाई कर देते हैं। यानी जैसे ज़्यादा पानी भरा वाला क्षेत्र है तो वहाँ पर आप दो से तीन कर सकते हैं। और उसके बाद जैसे नहीं पानी भरता ऊंचास पर है तो दो पौधे काफ़ी हैं, कहीं कहीं एक पौधे भी रोपाई हो जाता है। देखिए इसमें दो पौधे की रोपाई है, यहाँ पर भी दो पौधे की रोपाई है। तो इसका किसान भाई हम आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा जब इसमें कल्ले और ब्रांचेस निकलेंगे कि कितने कल्ले और ब्रांच एक पौधे में से निकलते हैं, दो पौधे में से निकलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एक ही पौधे की रोपाई किया गया है। देखिए अब ये सब आपको किसान भाई हम दिखाऊंगा लगभग जब ये कल्ले ब्रांच इसमें निकलेंगे तब इसमें कितने ब्रांचेस निकल सकते हैं ये भी आपको दिखाया जाएगा। देखिए इसमें दो पौधे हैं और इसमें देखिए तीन पौधे भी लगा दिया गया है। तो इसी से इसी तरह से किसान भाई Srikar Aamani dhaan की रोपाई और नर्सरी किया जाता है। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें।